हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Samsung Galaxy A20, जो आपको मिलता है ऑनलाइन साढ़े ग्यारह हज़ार में। ये एक Samsung का बहुत अच्छा बजट मोबाइल है। दूसरी तरफ है Realme का 5, जो आपको मिलता है ऑनलाइन ग्यारह हज़ार में। तो इन दोनों में पाँच सौ रुपये का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। चलिए देखते हैं, अगर आप साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये Samsung पे खर्च करते हैं तो उसके साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। इसके बाद आपको मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें अंदर की तरफ रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कवर आपको इस मोबाइल के साथ नहीं मिलता, ये इसमें कमी है। लेकिन अच्छी चीज़ यह है, इस मोबाइल के बॉक्स के अंदर आपको एयरफोन्स मिलते हैं। क्वालिटी आपको एयरफोन्स की नॉर्मल ही मिलती है। बाकी देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको इसके बाद रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस डेटा केबल की क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिलती है और सबसे अच्छी चीज़ यह है, इस मोबाइल के अंदर आपको टाइप सी केबल मिलती है। तो ये चीज़ अच्छी है, इस मोबाइल के साथ आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिलता है, लेकिन डेटा केबल की लेंथ आपको थोड़ी सी छोटी मिलती है इस मोबाइल के साथ। बाकी आपको बाद में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर काफ़ी बड़ा सा चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिलती है। और सबसे अच्छी चीज़ ये है, इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो मिलता ही है और एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिलता है। ये एक फास्ट चार्जर है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है साढ़े ग्यारह हज़ार में Samsung के A20 के साथ। चलिए देखते हैं, अगर आप ग्यारह हज़ार रुपये Realme 5 पे खर्च करते हैं तो आपको क्या क्या मिलता है। आखिर में इस मोबाइल के बॉक्स में आपको एक सिम इजेक्टर टूल भी लगा हुआ मिलता है कुछ इस तरीके के लुक में। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं Realme 5 को, इसमें सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें अंदर की तरफ रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये ट्रांसपेरेंट कवर, जिसकी क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिलती है। तो Realme के साथ आपको कवर मिलता है, Samsung के साथ नहीं मिलता। इसी के साथ Realme के मोबाइल पे आपको डिस्प्ले पे पहले से ही स्क्रीन गार्ड लगा हुआ मिलता है। इस चीज़ में Realme ज़्यादा अच्छा है। बाद में रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस डेटा केबल की लेंथ आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है Samsung से। बाकी इसके अंदर कमी यह है, आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट नहीं मिलता। ये USB to micro USB cable है, तो ये इस मोबाइल के अंदर कमी है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर काफ़ी बड़ा सा चार्जर। ये एक सिंपल सा चार्जर है टेन what का। तो दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं मिलता, तो आप मार्केट से भी खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये इसके अंदर कमी है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है ग्यारह हज़ार में Realme के 5 के साथ। अब देखा जाए तो सिर्फ पाँच सौ रुपये का ही फ़र्क है, लेकिन Samsung के साथ आपको एयरफोन्स भी मिलते हैं। दूसरी चीज़, आपको एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिलता है। तो बॉक्स के अंदर जो आपको ज़्यादा अच्छा सामान मिलता है वो Samsung के साथ मिलता है, क्योंकि उसके साथ आपको एक फास्ट चार्जर मिलता है, एयरफोन्स भी मिलते हैं। इस चीज़ में Samsung ज़्यादा बढ़िया है Realme से। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़ मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पर बहुत अच्छी लग रही है। Realme के अंदर आपको मिलता है डायमंड कट, तो आप देख सकते हैं ब्लू कलर में इस मोबाइल का डायमंड कट डिजाइन काफी बढ़िया लग रहा है। वैसे तो डिजाइन में ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन कमी यह है इन दोनों ही मोबाइल्स के बैक पैनल पर आपको स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा जल्दी देखने को मिलते हैं।
आपको ग्लास लुक नहीं मिलता, ना ही गोरिल्ला ग्लास लगा हुआ मिलता। तो इस चीज़ में इन दोनों मोबाइल्स के अंदर कमी है कि स्क्रैचेस बहुत जल्दी आते हैं। इसके अलावा बात करें कैमरे के बारे में तो Realme के अंदर आपको 11000 में पीछे चार कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है 12 मेगापिक्सल का, दूसरा है 8 मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे मिलते हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 13 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसमें आपको 11000 के हिसाब से नॉर्मल ही मिलती है। वहीं दूसरी तरफ आपको Samsung के अंदर आपको पीछे सिर्फ दो ही कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा है पाँच मेगापिक्सल का और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे के अंदर वैसे तो ये दोनों ही मोबाइल्स आपको नॉर्मल ही मिलते हैं, अगर आपकी सिर्फ कैमरे की ही ज़रूरत है तो उस लेवल की मुझे इन दोनों मोबाइल्स की परफॉर्मेंस नहीं लगी। बाकी इन दोनों में ज़्यादा अच्छा कैमरा है Realme 5 का, कैमरे के अंदर Realme 5 ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, किस मोबाइल का डिज़ाइन आपको ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। इन दोनों मोबाइल्स की बात करें डिस्प्ले के बारे में तो Samsung Galaxy A20 में आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.4 इंचेस का और Realme 5 में आपको डिस्प्ले मिलती है 6.5 इंचेस की। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर हल्का सा फर्क आपको देखने को मिलता है। Realme 5 आपको थोड़ा सा बड़ा मिलता है Samsung Galaxy A20 से, लेकिन डिस्प्ले साइज़ के अंदर ये दोनों मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं। वहीं Samsung के अंदर आपको मिलती है सुपर एमोलेड डिस्प्ले और Realme के अंदर आपको मिलती है आईपीएस डिस्प्ले। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है Samsung के अंदर। यूजर इंटरफेस के बारे में बात करें तो Samsung के अंदर भी और Realme के अंदर भी दोनों मोबाइल्स में आप ऊपर की तरफ स्वाइप करते हैं आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं, लेकिन Samsung के अंदर आप देख सकते हैं इसमें आपको मिलता है वन you आई, तो यूजर इंटरफेस इस मोबाइल का बहुत ही ज़्यादा आपको स्मूथ मिलता है। वहीं Realme के अंदर आपको ऐप ड्रॉअर कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है, तो चलाने में दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया लगता है Samsung Galaxy A20। User interface Samsung का ज़्यादा अच्छा है, आइकन्स वगैरह इस मोबाइल के ज़्यादा अच्छे लगते हैं। बाकी करीब से मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले दिखा देता हूँ। दोनों ही मोबाइल्स में आपको एक जैसी नॉच देखने को मिलती है और एजिस बेजल्स दोनों ही डिस्प्ले के अंदर आपको लगभग बराबर ही मिलते हैं। तो डिस्प्ले साइज के अंदर तो लगभग ये दोनों मोबाइल्स एक जैसे हैं, लेकिन डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, जो कलर्स हैं, वो Samsung के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया है। तो डिस्प्ले के अंदर आपको Samsung Galaxy A20 ज़्यादा अच्छा मिलता है Realme से। बात करें बैटरी के बारे में तो Samsung के अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की और Realme 5 में आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। वैसे तो दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है, लेकिन और भी ज़्यादा अच्छा मिलता है आपको Realme के अंदर। बैटरी में Realme ज़्यादा अच्छा है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये खूबी दोनों में है। नीचे की तरफ आपको दोनों मोबाइल्स में चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक और हेडफोन जैक दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो आपको दोनों मोबाइल्स में पावर के बटन मिलते हैं। इसके अलावा Samsung के अंदर आपको वॉल्यूम के बटन राइट साइड पर ही मिलते हैं पावर के बटन के ऊपर, और Realme के अंदर आपको मिलते हैं लेफ्ट साइड पे सिम की ट्रे के नीचे। Realme के अंदर आपको ग्यारह हज़ार में मिलती है चार जी बी की रैम और चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज, और Samsung के अंदर आपको साढ़े ग्यारह हज़ार में मिलती है तीन जी बी की रैम और बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो इस चीज़ में Realme बहुत ज़्यादा अच्छा है Samsung से।
Realme 5 के अंदर आपको चौंसठ जी बी में से मिलती है इक्यावन जी बी के आसपास और Samsung के अंदर आपको बत्तीस जी बी में से मिलती है इक्कीस जी बी के आसपास। तो तकरीबन तीस जी बी का फ़र्क है, आपको Realme के अंदर ज़्यादा मिलती है Samsung से। इस चीज़ में Realme बहुत अच्छा है। इसके अलावा इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉइड पाई, तो इस चीज़ के अंदर दोनों मोबाइल्स अच्छे हैं। इसके अलावा रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ में आपको दिखा देता हूँ, दोनों ही मोबाइल्स में आपको प्रॉपर थोड़ी बड़ी विंडोज़ देखने को मिलती हैं, लेकिन यूजर इंटरफेस जो है वो Samsung का ही ज़्यादा अच्छा है Realme से। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो Samsung के अंदर आपको मिलता है एक्सिनोस का seven eight eight four processor और Realme 5 के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर। तो Realme के अंदर आपको बहुत अच्छा प्रोसेसर मिलता है Samsung से। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको गेम वगैरह खेलने हैं, तो Realme 5 ही ज़्यादा अच्छा है गेमिंग के लिए। बाकी Realme 5 के अंदर एक कमी आपको ये देखने को मिलती है, इस मोबाइल का वेट है 200 ग्राम के आसपास, वहीं Samsung Galaxy A20 का वेट है 170 ग्राम के आसपास। तो ज़्यादा स्लिम और ज़्यादा लाइट वेट आपको मोबाइल मिलता है Galaxy A20। Realme 5 आपको थोड़ा सा हैवी मिलता है क्योंकि इसके अंदर आपको बैटरी भी बड़ी मिलती है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं आप सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए रेट के अंदर तो सिर्फ पाँच सौ रुपये का ही फ़र्क है, लेकिन कुछ चीज़ों के अंदर आपको Samsung Galaxy A20 अच्छा मिलता है और कुछ चीज़ों में Realme का 5। तो सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल के अंदर ज़्यादा अच्छी है और आपको किसके ऊपर ज़्यादा भरोसा है, Samsung पे या फिर Realme पे। तो देखिए अगर आपको डिस्प्ले मैटर करती है, आपको डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी चाहिए तो आप Samsung Galaxy A20 ही लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। डिस्प्ले के अंदर Galaxy A20 ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा अगर आपको प्रोसेसर अच्छा चाहिए, आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको गेम वगैरह खेलने हैं, तो Realme 5 ही आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस मोबाइल के अंदर आपको ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर मिलता है Samsung से। अच्छे प्रोसेसर के लिए आप Realme 5 लीजिएगा। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल की बैटरी की, आपको बैटरी बैकअप अच्छा चाहिए, तो वैसे तो बैटरी में दोनों अच्छे हैं, लेकिन ज़्यादा बढ़िया है Realme 5, आप Realme 5 लीजिएगा। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के यूज़र इंटरफेस की, आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का यूज़र इंटरफेस, तो आप Samsung Galaxy A20 लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस मोबाइल का यूज़र इंटरफेस ज़्यादा अच्छा है। तो तीन खूबी आपको Samsung में अच्छी मिलती हैं और तीन खूबियाँ Realme के अंदर। Samsung में पहली खूबी इसकी डिस्प्ले अच्छी है, दूसरा इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस अच्छा मिलता है और तीसरा इस मोबाइल का वेट काफ़ी लाइट है Realme के आगे। तीन खूबी आपको Realme में ये मिलती है, इसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी मिलती है, दूसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया मिलता है और तीसरा इसके अंदर आपको इंटरनल स्टोरेज ज़्यादा मिलती है Samsung से। बाकी डिज़ाइन के अंदर मुझे ये दोनों मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे क्योंकि स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाते हैं इन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पे और कैमरे की भी परफॉर्मेंस दोनों मोबाइल की मुझे नॉर्मल ही लगी रेट के हिसाब से। अब आप मुझे बताइएगा आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया। मेरे लिए डिस्प्ले क्वालिटी और यूज़र इंटरफेस मैटर करता है तो मुझे Samsung अच्छा लगा। आप मुझे बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। अगर आप इन दोनों में से किसी का भी कंपेरिजन देखना चाहते हैं किसी और मोबाइल के साथ तो वो चीज़ भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा उस वीडियो को जल्दी आपके लिए लेकर आने की। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।